हमारे किसी भी relative के साथ कहीं दूर पर कोई Crime हो जाता है, या हम इस चीज़ को ऐसे समझते हैं कि जो हमारे relative हैं, नोन है, उनके साथ कोई Crime हो गया, लेकिन वो police को इन्फॉर्म नहीं कर पा रहे हैं और हम दूर कहीं बैठे हैं, तो क्या हम जहाँ पे रहते हैं हम उस पुलिस स्टेशन में जाके जो हमारी घर के आसपास है इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं उस Crime की कि सर हमारे relative के साथ जो कि हमसे इतनी दूर रहते हैं वहाँ पे ये ऑफेंस हो गया है। नमस्कार भारत, मैं हूँ advocate Anita Verma. अगर आप में से किसी के साथ भी ऐसा होता है, आपको ये इन्फॉर्मेशन आपका कोई भी relative देता है, या ये ज़्यादातर उन केसेस में देखा गया है जैसे मैरिड डॉटर है, उसके इन लॉज उसको बहुत परेशान कर रहे हैं और कई बार सिचुएशन ऐसी हो जाती है, ऐसी डिफिकल्टीज सामने आ जाती हैं कि वो लड़की थाने में जाके इन्फॉर्म नहीं कर पाती है। मेरे साथ, मेरे सामने कई बार ऐसे सिचुएशंस आई है कि मुझे इन्फॉर्मेशन आई है, फ़ोन कॉल्स आए हैं कि मैम हम घर में हैं या हम बंद हमें कर रखा है, घर से आने नहीं देते हैं, कहीं पे जाना नहीं देते हैं, तो हम police को कैसे इन्फॉर्म करें। तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं, जो उनके रिलेटिव्स हैं, उनके पेरेंट्स हैं, भाई बहन हैं, कोई भी रिश्तेदार है, जहाँ पे आप रहते हैं उस पुलिस स्टेशन में उस ऑफेंस की इंफॉर्मेशन दीजिए। उसको बोलते हैं Zero FIR. काफी सारे लोगों को ये पता ही नहीं है कि Zero FIR क्या होती है। Zero FIR को ज्यादातर लोग समझते हैं कि Zero FIR का मतलब है कि FIR हुई नहीं है, किसी का नाम मेंशन नहीं है, कोई सेक्शन मेंशन नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। Zero FIR हम उसको कहते हैं कि ऑफेंस कहीं और हुआ और इंफॉर्मेशन हमने कहीं और दी। तो ऐसे केस में जब आप police को इंफॉर्मेशन देंगे तो police उस इंफॉर्मेशन को आप ओरली भी दे सकते हैं और रिटर्न में भी दे सकते हैं। तो police उस इंफॉर्मेशन को लेने के बाद जो कंसर्न पुलिस स्टेशन है जहां पे भी वो Crime हुआ है उस बंदे के साथ जो police को इन्फॉर्म नहीं कर पा रहा है, वहां पे उस, अ, FIR को भेजेगी फॉर इन्वेस्टिगेशन। तो आप लोग ऐसे चुप मत बैठिए ये सोच कर कि हम यहाँ बैठे हैं और Crime कहीं हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं। आप police को बिल्कुल इन्फॉर्म कर सकते हैं जहां पे आप रहते हैं। Thank you so much for watching this video. I hope ये लीगल जानकारी आप लोगों की हेल्प करेगी।